गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत करती हूँ। इस वीडियो में हम हड़प्पाई लिपि के बारे में पढ़ेंगे। देखिए स्टूडेंट्स, हड़प्पाई लिपि अर्थात सिंधु, सिंधु लिपि और इसके अन्य जो नाम है वो सांकेतिक लिपि, चित्रात्मक लिपि, बुस्ट्रोफेरा लिपि आदि नामों से भी इस लिपि को जाना गया है। तो जो सिंधु लिपि है या फिर जो हड़प्पाई लिपि है यह अभी तक पढ़ी नहीं गई है, इसलिए इसको आधे ऐतिहासिक लिपि भी कहा गया है। तो जो सिंधु घाटी सभ्यता वह है आधे ऐतिहासिक युग का ही एक पार्ट था। और जो आधे ऐतिहासिक काल किसे कहा गया है, जिसमें पुरातात्विक और जो लिखित साक्ष्य मिले हैं लेकिन लिखित साक्ष्यों को पढ़ा नहीं गया, ठीक है ना। और इसके बाद जो दूसरा पार्ट है आधे ऐतिहासिक काल का वो है वैदिक काल। तो सिंधु घाटी सभ्यता के नगरों, सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थलों, सिंधु घाटी सभ्यता से महत्वपूर्ण तथ्य आदि के बारे में हमने पहले भी पढ़ा है, तो वहाँ पे इनके वीडियोस देखिएगा। और इस वीडियो में हम पढ़ते हैं हड़प्पाई लिपि के बारे में। तो देखिए स्टूडेंट्स, लिपि दो तरह की होती है। कौन कौन सी होती है दो तरह की? ब्राह्मी लिपि और खरोष्ठी लिपि। तो जो ब्राह्मी लिपि है वो बाएं से दाईं ओर लिखी जाती है, ठीक है ना। तो ब्राह्मी लिपि है ये बाएं से दाईं ओर लिखी जाती है, जैसे हिंदी, संस्कृत आदि। और खरोष्ठी लिपि, खरोष्ठी लिपि है ये दाईं से बाईं ओर लिखी जाती है। इसमें कौन सी भाषाएं आ, आ सकती हैं, जैसे अरबी है, उर्दू है, ये आ सकती हैं। और जो हड़प्पाई लिपि है उसको अभी तक पढ़ने में कोई सफलता प्राप्त नहीं हुई है। और इस लिपि के जो लेख, अधिकांश लेख हैं वो मुद्राओं पर ही पाए गए हैं। तो देखिएगा हड़प्पा सभ्यता की लिपि। हड़प्पा सभ्यता की लिपि है, इसकी पहली पंक्ति है ये खरोष्ठी लिपि में, अर्थात कौन सी थी खरोष्ठी लिपि? जो दाएं से बाईं ओर लिखी गई। तो हड़प्पा सभ्यता की जो पहली, हड़प्पा सभ्यता में जो लिपि मिली है उसकी जो पहली पंक्ति है वो खरोष्ठी लिपि में लिखी गई है, तथा दूसरी पंक्ति थी वो ब्राह्मी लिपि में लिखी गई है। और ब्राह्मी लिपि कौन सी थी? जो बाएं से दाईं ओर लिखी जाती है, ठीक है ना। तो यदि परीक्षा में आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि हड़प्पा सभ्यता की लिपि या फिर हड़प्पाई लिपि, सिंधु लिपि है वह कौन सी लिपि में लिखी गई है या कौन सी लिपि से प्रारंभ होती है, तो वो आपकी खरोष्ठी लिपि, यह खरोष्ठी लिपि दाईं से बाईं ओर लिखी गई है, ठीक है।
अब देखिएगा, जो हड़प्पाई लिपि है इसको बु, बूस्ट्रोफेरा लिपि भी कहा गया है। इसके देखिएगा कई बार नाम पूछ लेते हैं, बूस्ट्रोफेरा लिपि कौन सी लिपि है, गोमूत्रिका लिपि कौन सी लिपि है, चित्रात्मक लिपि कौन सी है, पिक्टोग्राफी लिपि कौन सी है, आद्य ऐतिहासिक लिपि कौन सी है, ठीक है। तो देखिएगा इस लिपि को बूस्ट्रोफेरा लिपि भी कहा जाता है, अर्थात इसे गोमूत्रिका भी कहा जाता है। इस लिपि पर चित्र बने हुए हैं, इस आधार पर हम हड़प्पा सभ्यता की लिपि को चित्रात्मक लिपि भी कहेंगे और इसे पिक्टोग्राफी लिपि भी कहा जाता है। अभी तक किसी भी इतिहासकार को इस लिपि को पढ़ने में सफलता प्राप्त नहीं हुई है, जिस कारण इसे आधे ऐतिहासिक लिपि भी कहा जाता है। इस लिपि को सिंधु लिपि और सरस्वती लिपि के नाम से भी जाना जाता है। इस लिपि पर 250 से 400 अक्षर लिखे गए हैं और जीवों में सबसे ज़्यादा चित्र मछली के बने हुए हैं। कई बार पूछ लेते हैं कि भाई सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि है उस पर सबसे ज़्यादा चित्र कौन से जानवर के मिले हैं? जानवरों में है मछली। और सबसे ज़्यादा आकार किसके सबसे आकार में सबसे ज़्यादा आकार के चित्र कौन से बने हुए हैं? तो कौन से आकार में सबसे ज़्यादा चित्र बने हुए आपका यू आकार, ठीक है ना, यू। हड़प्पाई लिपि पर विभिन्न पशु जैसे वृषभ, एक श्रृंगी बैल, धार्मिक रूपायन आदि मिलते हैं, ठीक है ना। कई पशुओं के भी यहाँ पर चित्र मिले हैं, जानवरों के भी मिले हैं और सबसे ज़्यादा चित्र वो यू आकार में बने हुए हैं। अब देखिएगा सिंधु सभ्यता के स्थलों के उत्खनन से कई वस्तुएँ मिली हैं जिन पर लिखावट भी मिली है और ये वस्तुएँ कौन-कौन सी हैं, ठीक है ना। तो सिंधु घाटी सभ्यता का के जो स्थल है वो हमने पहले पढ़ लिया, आप देखिएगा पहले वाले वीडियोज में। तो जैसे मुहरे हैं, तांबे के औजार हैं, तांबे तथा मिट्टी की लघु पट्टिकाएं, आभूषण, अस्थि छड़े, प्राचीन सूचना पट, तो ये सब हैं जो भी उत्खनन से जो मिली वस्तुएँ हैं इन पर लिखावट मिली है और जिनके आधार पर हम पता उस सिंधु घाटी सभ्यता के काल के बारे में जानकारी इकट्ठी करते हैं। अलग-अलग विद्वानों ने इस लिपि के बारे में अलग-अलग विचार प्रस्तुत किए हैं। वो विचार कौन से हैं देखिएगा। टी एस बरो फादर हेरास के अनुसार यह लिपि द्रविड़ लिपि के समान है। तो टी एस बरो फादर हेरास है, ये बोलते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि है वह द्रविड़ लिपि के समान है। और सामचंद्रन एस आर राव के अनुसार यह लिपि संस्कृत लिपि के समान है, ठीक है। ले, लैंगटन <coughs> सॉरी, हंटर महोदय के अनुसार, तो लैंगटन और हंटर महोदय हैं, वो कहते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि है वह ब्राह्मी लिपि से साम्यता रखती है। माधोस्वरूप वत्स ने इस लिपि को गोमूत्री शैली भी कहा है। गोमूत्री शैली क्यों कहा है? क्योंकि यह लिपि ये छोटे छोटे अभिलेखों के रूप में प्राप्त हुई है। अब देखिएगा हड़प्पाई लिपि से संबंधित कई महत्वपूर्ण बातें जो कई बार परीक्षा में पूछी जाती हैं, वो ऐसे है। देखिएगा सर्वमान्य मत, तो जो हड़प्पाई लिपि है इसको भाव चित्रात्मक लिपि की संज्ञा दी गई है। यह लिपि सांकेतिक लिपि भी कहलाती है। इस लिपि में 250 से 400 अक्षर हैं तथा इसमें चौसठ मूल चिन्ह हैं। यह लिपि छोटे-छोटे समूह में अभिलेख के रूप में मिली है। इस लिपि का अधिक प्रचलन नहीं था क्योंकि संपूर्ण हड़प्पा सभ्यता के काल के दौरान लिपि के अक्षरों में परिवर्तन नगण्य हैं। ठीक है ना, एक जैसी ये एक जैसी अक्षर प्राप्त यहाँ से हुए हैं। सबसे बड़ा अभिलेख धौलावीरा से मिला है जिसमें सत्रह अक्षर हैं। कई बार पूछ लेते हैं कि भाई सिंधु जो लिपि है उसका सबसे बड़ा अभिलेख कहाँ से मिला? धौलावीरा से। उसमें कितने अक्षर हैं? सड़सठ अक्षर है। और इस अभिलेख में लगभग 26 चिन्ह भी प्राप्त हुए हैं। ये लिपि दाएँ से बाएँ तथा बाएँ से दाईं ओर लिखी गई है। तो दाएँ से बाएँ मतलब खरोष्ठी लिपि, ठीक है ना। अतः इसे बाउसट्रोफेण्डम लिपि की श्रेणी में रखा गया है। लिपि का उपयोग छोटे से वर्ग का रहा होगा, ये व्यापक रूप से प्रचलित नहीं थी। इस लिपि में मुहरों का अपना अलग ही स्थान रहा है। लगभग तीन हजार मुहरें विभिन्न स्थलों से मिली हैं, जिनमें से बारह सौ मुहरें मोहनजोदड़ो से मिली हैं। मुहरों का निर्माण सेलखड़ी से हुआ था। तो कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि सिंधु घाटी सभ्यता की जो मुहरें हैं उनका निर्माण किससे हुआ? वो सेलखड़ी से हुआ। कालीबंगा के उत्खनन से प्राप्त मिट्टी के ठीकरों पर भी कुछ लिखा हुआ मिला है। इस लिपि का प्रथम साक्ष्य अठारह सौ तिरपन ईस्वी में मिला, लेकिन यह स्पष्ट रूप से 1923 तक प्रकाश में आई। तो कालीबंगा के बारे में इनके बारे में हमने पहले पढ़ा, आप देखिएगा इसको कालीबंगा के बारे में अच्छे से डिटेल आपको पहले वाले वीडियोज में मिलेगी। ऐसे ही धौलावीरा के बारे में भी आपको मिलेगी।
तो देखिएगा स्टूडेंट्स, जो सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि है, इसको पढ़ने के लिए हमें आवश्यकता है। किस चीज़ की आवश्यकता है? एक द्विभाषी शिलालेख की आवश्यकता है, जिसमें हमें एक भाषा का पूरा ज्ञान हो। ऐसे शिलालेख को प्राप्त करना बहुत ही आवश्यकता है, नहीं तो क्या होगा कि सिंधु लिपि है उसका रहस्य का विषय, सिंधु लिपि वह रहस्य का विषय ही बनी रहेगी। तो इस वीडियो में हमने सिंधु लिपि के बारे में इम्पोर्टेंट जानकारी प्राप्त करी है और ऐसे ही सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में और जानकारी प्राप्त करने के लिए आपको हमारे WhatsApp पे बने ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़ना होगा, ताकि आपको नई नई पोस्ट और नए वीडियो प्राप्त हो सके। धन्यवाद।